हाय बच्चों, welcome back to CUET Adda247। बारी है Chemistry के एग्जाम की। आई होप आप लोगों का जो पिछले दो एग्जाम्स रहे हैं लैंग्वेज के वो अच्छे रहे होंगे, या फिर जैसे भी रहे हैं अब हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे, क्योंकि जो हो चुका है वो हो गया है, जो हो सकता है उस पर काम किया जा सकता है। I know हो सकता है डर लग रहा हो, जिन लोगों की तैयारी हो चुकी है उनको भी डर लग रहा हो, जिनकी तैयारी नहीं हुई है उनको भी डर लग रहा हो, लेकिन एक बहुत ही अच्छी और बहुत ही ज़रूरत की कहावत है जो आप लोगों को इस वक्त सुननी चाहिए कि जो भी चीज़ हम शिद्दत से चाहते हैं ना, तो वो हमारे डर के उस पार बैठी होती है। तो ज़रूरी क्या है उस डर को हराना। और अभी भी हमारे हाथ में है चार दिन, और आपके साथ हूँ मैं और मेरे साथ हो आप। और जैसे ही, जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला है कि जब तक मैं यहाँ पे हूँ तब तक आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, तो मैं आप लोगों को यहाँ पे अब फाइनल फाइनल प्लान देने जा रही हूँ जो हमें फॉलो करना है अगले चार दिन। और अगर तुमने शिद्दत से, सच्चे मन से और कंसिस्टेंसी से इसको फॉलो कर लिया तो मैं बोल रही हूँ कोई भी तुम्हारे नंबर पैंसठ प्लस आने से रोक नहीं सकता। और जैसा कि मैं बोलती हूँ, किस्मत अच्छी रही तो सत्तर में से सत्तर भी बिल्कुल आएंगे। तो शुरू करती हूँ इस वीडियो को। आप मेरी एक एक बात को बहुत ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि एक एक बात आपके लिए इस वक्त बहुत काम की है। I think सबसे ज़्यादा काम की है इस वक्त आप सभी लोगों के लिए एक एक बात जो मैं यहाँ पे देने जा रही हूँ। मैं बात करूंगी कि अगले चार दिन आपको क्या करना है। So let's get started with the video. आप सभी लोगों को सबसे पहले समझने की जरूरत है, पेपर है Chemistry का हमारा, क्या सच में सत्ताईस तारीख को? आप लोगों को लगता है ये सत्ताईस तारीख को पेपर है? नहीं, पेपर कल है, क्योंकि कल शुरुआत है। अगर आपका कल अच्छा होगा तो आपका सत्ताईस अच्छा होगा। तो हमें ये मान के नहीं चलना है कि पेपर सत्ताईस को, सत्ताईस को तो परफॉर्म करना है यार। परफॉर्म तब होता है जब तैयारी होती है। तो हमारे हाथ में अभी चार दिन, पेपर सत्ताईस को नहीं है, पेपर हमारा कल से शुरू होता है। जो ये चार दिन अच्छा करेगा ना, वही सत्ताईस को अच्छा करेगा। और मैं यहाँ पे आ चुकी हूँ आपके इन चार दिनों को सबसे बेस्ट यूटिलाइज करवाने के लिए, लेकिन ज़रूरत केवल एक चीज़ की है, भरोसे और मेहनत। तो मैं बच्चों यहाँ पे आप लोगों को बात करूंगी कि लग रहा होगा ना कि मैम Chemistry है, मुश्किल है, मैम नहीं हो पाएगा, कुछ नहीं पढ़ा है, डर लग रहा है, पढ़ भी लिया है याद नहीं हो रहा है, मैम लगता है पेपर में जाके सब भूल जाते हैं, क्या करें? तो अगले चार दिन में क्या मुमकिन है? तो नामुमकिन तो कुछ होता ही नहीं ना, कहते हैं ना नामुमकिन के आगे भी ना लगा हुआ है, तो वो भी मुमकिन है। तो मुमकिन तो सब कुछ है, लेकिन उसे करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। नसीब और लक के हाथ में बातों को नहीं छोड़ना है, मेहनत ही करनी है और वही एक ऑल्टरनेटिव है और वही हम करने जाएंगे इन अगले चार दिनों में। So let's get started with the plan. आखिरी चार दिनों का फाइनल प्लान मैं आप लोगों को देने जा रही हूँ। मुझे कोई आपसे एक्स्ट्रा यहाँ पे बातें नहीं करनी है, क्योंकि अभी टाइम नहीं है। वो टाइम केवल काम करने का है, टाइम केवल एक्शन में चीज़ों को लाने का है। मैं आपको आज की रात दे रही हूँ अपने दिमाग को तैयार करने के लिए कि अगले चार दिन लगना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, हार नहीं माननी पड़ेगी, और जो जो मैं बोल रही हूँ मैं बोल रही हूँ, जो जो मैं बोल रही हूँ अगर आप कर देते हो तो आपको भी नहीं पता कि आप क्या कर सकते हो। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। क्या क्या करना है, चेकलिस्ट बनाते हैं। फाइनल प्लान में हमें क्या क्या काम करना है। सबसे पहले होगी फुल सिलेबस की थ्योरी मैराथन, जो कि कल सुबह 11 बजे लग चुकी है। आप लोगों ने रिमाइंडर भी सेट कर लिया होगा। ये क्यों इंपॉर्टेंट है यार, मैदान में उतरना है, शस्त्र होने चाहिए ना, लड़ोगे किससे, तो शस्त्र तो देने पड़ेंगे ना। तो पहले तैयारी करनी होगी थ्योरी से। तो हम कल एक वीडियो में, कल का दिन तैयारी का है, अगले तीन दिन हमें परफॉर्म करना है और फाइनल परफॉर्मेंस हमारी 27 की होगी, लेकिन कल का दिन है तैयारी का। तो कल आप लोग इस माइंडसेट से मेरे पास आओगे कि मैम जो आप करवाओगे ना वो वीडियो जो कल सुबह 11 बजे शुरू होगी, आपको मैं पूरी चीज़ें बताने वाली हूँ कि उस वीडियो के अंत में आपको क्या करना है। एक एक मिनट इंपॉर्टेंट है, एक एक मिनट का प्लान है। तो सबसे पहली शुरुआत होगी हमारी कल सुबह से, जिसमें हम पूरी थ्योरी को कंप्लीट कर रहे होंगे ए टू जेड, 10 के 10 चैप्टर दिल दिमाग में बसाने हैं और वो मैं बसाऊंगी। उसके बाद बच्चों हम बात करेंगे, जैसे ही हमारा थ्योरी तैयार होगा हम जाएंगे पीवाईक्यूज के ऊपर। 60% 70% पेपर यहीं से उठ के आएगा। पिछले 8 9 10 सालों के सारे इंपॉर्टेंट पीवाईक्यूज करवा के जाऊंगी। मैं बोल रही हूँ जो करवाऊंगी वो पेपर में आएगा, तो आप मानो इस बात को कि जो पीवाईक्यूज करवाऊंगी वो पेपर में आ रहे होंगे। पीवाईक्यूज के बाद आपके लिए इंपॉर्टेंट है यार, देखो पीवाईक्यूज हैं, पीवाईक्यूज में से भी कुछ ना बहुत एक्सपेक्टेड सवाल होंगे, तो पहले तो सारे पीवाईक्यूज इंपॉर्टेंट करवाऊंगी, उसके बाद एनसीईआरटी, एग्जाम्पलर और पीवाईक्यूज तीनों के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी करवाऊंगी। अगर आप ये दो सेट कर लेते हो कुछ नया नहीं आने वाला, भरोसा करो। उसके बाद, उसके बाद आएंगे आपके एमसीक्यूज। बहुत इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू, इसको छोड़ नहीं सकते हैं। तो जितने भी एमसीक्यूज आपके पेपर में आ सकते हैं, इतना बड़ा क्वेश्चन बैंक करवा के चली जाऊंगी ना बच्चों, उसके बाहर आपको सवाल मुझे नहीं लगता आने वाला है, लेकिन आपको काम करना पड़ेगा, आपको सब कुछ कंप्लीट करना पड़ेगा। उसके बाद अगर हम बात करें <coughs> उसके बाद अगली चीज़ जो बच्चों को डर देती है वो केस बेस्ड क्वेश्चंस। तो जितने भी केस बेस्ड क्वेश्चंस अभी तक आए हैं और जितने भी आपके आगे आ सकते हैं वो सारे केस बेस्ड क्वेश्चंस भी यहाँ पे मैं आपको करवाने वाली हूँ, आपको पूरा प्लान भी देने वाली हूँ। इसके बाद बच्चों Chemistry का आपका मैं गेस पेपर करवाऊंगी और ये गेस पेपर होगा 26 तारीख को, दैट इज आपके पेपर से एक दिन पहले। आपको तैयार करने के बाद आपकी परीक्षा मैं लूंगी और उसके बाद आपको भेजूंगी एग्जामिनर के पास, ले लो परीक्षा, तैयार हो चुके हैं बच्चे हमारे। तो तुम्हारे को यहाँ तक मुझे तैयार करवाना है, लेकिन उसके लिए ये सब मुझे करवाना पड़ेगा, उसके लिए तुमको भी ये सब करना पड़ेगा। और फिर गेस पेपर के बाद आखिरी मिनट का जो रिवीजन है, एक बार तो करवाऊंगी कल, आखिरी मिनट सुबह पेपर में भेजने से पहले गेट तक छोड़ के आऊंगी, दिमाग में डाल के ही छोड़ूंगी, ऐसे तो नहीं छोड़ने वाली हूँ। तो आखिरी मिनट का रिवीजन सुबह होगा, पेपर वाले दिन होगा। तो ये मान के चलो कि ये पूरा प्लान मेरा सेट है, आप लोगों को बस आने की और करने की ज़रूरत है। और अगर हम ये कर लेते हैं तो 70 में से 70 होने वाला है, कोई नहीं रोक सकता है। मैं बोल रही हूँ होने वाला है, तो तुम लोगों को बस पढ़ना है। देखो जो जिंदगी में अभी तक हुआ सो हुआ, अब चार दिन लग के पढ़ लो, बचा लेंगे, निकाल लेंगे मुश्किलों से और तुमको यहाँ पे नंबर दिला देंगे। तो मेरा आखिरी के जो गुरु मंत्र रहेंगे ना, इट्स नाउ और नेवर, इसके बाद ये मौका नहीं मिलेगा। चार दिन है, लग के मेहनत करते हैं। पहला काम, we need to be focused, हमारे को प्लान होना ज़रूरी है जो हमने बना लिया है और इस प्लान को फॉलो करना इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, आपको मेहनत कंटिन्यूस करनी है। ये नहीं कि यार मैम एक सेशन हो गया दूसरा छोड़ देता हूँ, तीसरा कर लूँगा, चौथा वहाँ से कर लूँगा। दस नाव में सवार होगे तो एक भी नाव में तैर नहीं पाओगे। आपको एक जगह रखना है और आपको वहाँ पर मेहनत करनी है। तो परसिस्टेंट और कंसिस्टेंसी, दो चीज़ें आपकी मेरे को लगेंगी यहाँ पे। इसके अलावा you need to have faith on yourself. अगर आपको लग रहा है कि मैम मैं नहीं कर पाऊंगा, तो तुम अपने आप को बोलो मैं ही कर पाऊंगा और उसके बाद बाकी मेरे ऊपर छोड़ दो। बस तुम अपने आप को बोल दो कि मैं कर पाऊंगा, बाकी मैं हूं करवाने के लिए, लेकिन तुम्हें खुद को बोलना पड़ेगा कि मैं कर पाऊंगा। प्रैक्टिस, रिवीजन और इम्प्लीमेंटेशन, तीन काम है और तीनों यहाँ पे भरपूर मात्रा में मैं यहाँ पे करवा रही हूँ। And lastly I would just say one thing, everything is possible. हम सब कर सकते हैं यार। ये तो बोर्ड्स का एग्जाम है यार, बोर्ड्स का एग्जाम है, इससे बड़ी बड़ी चीज़ें भी करनी है अभी लाइफ में, तो ये तो बहुत छोटा काम है यार, बहुत आराम से होगा। तुम लोग बस पॉजिटिव रहो। आज की रात अपने माइंड को सेंटर में लाना है। जो हुआ सो हुआ, अपने दिमाग को ये बोलना और बोलना है कल से, कल से एक नई शुरुआत है, रीस्टार्ट है हमारा, और सुबह से मैं आप लोगों के साथ जुड़ने वाली हूँ। I want सभी लोग, पहली बात तो सेशन पे जाओ, रिमाइंडर सेट करो यार, हज़ार से कम लाइक्स नहीं होने चाहिए। पहली बात मैं आपको बोल दूं कि मेरा खुद का गला बहुत ख़राब है, लेकिन मैंने हार नहीं मानी तो मैं चाहती हूँ मेरे बच्चे हार नहीं मानेंगे। तो मुझे सुबह वो मोटिवेशन चाहिए, मुझे वो जज्बा चाहिए। आपकी energy is directly proportional to my motivation and I want मेरी मोटिवेशन यार कभी डाउन नहीं हो सकती है जब तक मेरे बच्चे हैं। So I want you all to set the reminder for the session that is the biggest session for YouTube. पूरी Chemistry को एक वीडियो में जड़ से ख़त्म करने वाले हैं। इस वीडियो के जो नोट्स रहेंगे ना, काम दे के जाऊंगी, छोड़ूंगी नहीं तुमको कि रात में छोड़ दूं तुमको, काम दे के जाऊंगी, सत्तर में से सत्तर लाना है। ये वीडियो कल सुबह सुबह कल सुबह ग्यारह बजे शुरू होगी। यहाँ पे मेरे से पहले तुम लोग चाहिए हो, यहाँ पे हजार से ज़्यादा लाइक्स होने चाहिए। रिमाइंडर सेट करेंगे, अपने सभी दोस्तों को बोलेंगे इधर उधर की बातें छोड़ो, Chemistry पढ़ने आते हैं। तो ये रही कहानी, शेड्यूल आपके सामने है। ऑल्दो तेईस से सत्ताईस फरवरी full syllabus marathon, P Y Qs, M C Q, expected question, case based guess paper और लास्ट मिनट रिवीजन। तेईस से सत्ताईस फरवरी प्लान है set, you need to get ready for seventy on seventy. इसी के साथ मैं जाती हूँ आज और मिलती हूँ सुबह। जितनी बातें मुझे कहनी थी मैं तुम्हें कह चुकी हूँ। अब बारी है एक्शन करने की, बारी है इंप्लीमेंट करने की, प्लान तैयार है। सो मैं मिलूंगी सभी लोगों को कब? सुबह ग्यारह बजे। एक बार मैं बता देती हूँ, जो भी नया बच्चा इस चैनल पे फर्स्ट टाइम भी आ रहे हो ना, जिंदगी का बेस्ट डिसीजन होने वाला है तुम लोगों का ये। तो CUET Adda पे ये लग चुका है सेशन, है ना, पहला सेशन है। अभी प्लेलिस्ट भी अपडेट करवाने वाली हूँ, वन शॉट वगैरह सब डलवाने वाली हूँ, तो टेंशन मत लो, वन शॉट्स भी रहेंगे, रिवीजन का क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है सब बताने वाली हूँ। बस सुबह चाहिए हो मुझे, ये आंकड़ा हज़ार क्रॉस होना चाहिए और फिर तुम और मैं मिलके करेंगे Chemistry का game over. Let's go for it. Excited हो या नहीं, कमेंट सेक्शन में आग लगनी चाहिए और ये सेशन आप सभी लोगों के लिए और मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट होना चाहिए। तो मिलते हैं सुबह ग्यारह बजे। I hope you are ready. I am ready to get started with all of you to get you all seventy on seventy. सुबह ग्यारह बजे मिलते हैं। बाय बच्चों, तैयारी के साथ आना।